दुनिया में लोग जितना सच बोलते हैं उससे कई ज़्यादा तो लोग झूठ बोलते हैं, और मैं इस वीडियो में तुम्हें बताऊंगा कि कैसे किसी का झूठ पकड़ा जाए। हाय गाइस, मेरा नाम है vardaan और इस चैनल का मकसद है पर्सनैलिटी इंप्रूवमेंट और सेल्फ डेवलपमेंट, जो कि तब तक नहीं होगी जब तक हमें ये नहीं पता चलेगा कि सामने वाला हमसे सच बोल रहा है कि झूठ बोल रहा है। तो शुरू करते हैं हमारे झूठ नंबर वन से, जो कि है आई कांटेक्ट। या तो वो पर्सन तुम्हारी आंखों में आंखें डाल के देखता रहेगा या वो आंखें तुमसे चुराता रहेगा। अगर वो ऐसा करता है इसका मतलब
नहीं, झूठ बोल रहा है।
क्योंकि जब भी इंसान झूठ बोलता है ना तो वो आंखों में आंखें नहीं मिला पाता है, और अगर वो आंखों में आंखें मिला पाता है तो, तो ऐसे कॉन्स्टेंटली दिखेगा, अपने फेस के सारे एक्सप्रेशंस हटा देगा, वो सिर्फ ऐसे दिखेगा, हाँ जी क्या हुआ क्या नहीं हुआ। ये चीज़ खुद के साथ भी एक बार नोटिस करना, झूठ तो तुमने भी बोला होगा, मैंने भी बोला है, और उस टाइम पे हम या तो नज़रें चुराने की कोशिश करते हैं या हम बिल्कुल ऐसे फेस पे सारे फीलिंग्स और रिएक्शन जो अपने फेस से हटा देते हैं और सामने वाले को ऐसे दिखाते हैं कि भाई कुछ नहीं हुआ, सब कुछ ठीक है। लेकिन एग्जैक्टली हम लोग झूठ बोल रहे होते हैं, क्योंकि जब कभी भी हमें लगता है अंदर से कि हम लोग झूठ बोल रहे हैं तो हम सामने वाले पर्सन के आंखों में आंखें डाल के नहीं बोल पाते हैं, और जब हम सामने वाले की आंखों में आंखें डाल के बोल पाते हैं तो उस टाइम पे हम अपने फेस के सारे एक्सप्रेशन, सारे रिएक्शंस को गायब कर देते हैं। तो इस चीज़ को सबसे पहले नोटिस करना। नंबर टू है, या तो वो पर्सन बहुत ज़्यादा तेज़ बोलेगा
तो बस इतना बोलने की देरी इतने में उसने उठाया हमारा बैग ले लिया और अपना बैग थमा दिया और जाकर साले फूट गए। अब फूटने के लिए हम लोग भी फूटने लेकिन भाई साहब के दिल के अंदर एक श्रद्धा जगी और गद्दा बन के हम लोग इधर आ गए।
या वो पर्सन बहुत ज़्यादा धीरे बोलेगा।
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
तो तुम नोटिस करना, अगर कोई झूठ बोल रहा होगा तो वो झूठ सोच सोच के बोल रहा होगा, क्योंकि उसको झूठ बनाना पड़ता है, उसको झूठ एग्जैक्टली सारा कुछ नहीं पता होता है, कहानी उसके पास उसको बनानी पड़ती है, इसलिए वो सोच सोच के स्टेप बाय स्टेप वो चीज़ें बोल रहा होता है, इसलिए वो धीरे धीरे बोल रहा होता है। या तो ऐसे करेगा या वो बहुत जल्दी बोलेगा। जल्दी बोलने के पीछे रीज़न ये है कि वो सामने वाले को ये जताएगा कि सब कुछ सही है। जब हमारे पास सब कुछ क्लियर सारी इन्फॉर्मेशन होती है तो हम एकदम से तेज़ तेज़ बोलते हैं, लेकिन तुम्हें लग रहा है कि ये पर्सन तो नॉर्मल तरीके से बोलता था और अभी ये पर्सन बहुत ज़्यादा जल्दी से बोल रहा है, it means वहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ है भाई। नंबर थ्री है, छोटी छोटी डिटेल्स पे नोटिस करो। ये देखो कि वो पर्सन जो है पहले कैसे बात करता था और जब वो तुम्हें वो चीज़ बता रहा है तो तब कैसे बात कर रहा है, क्या वो अजीब से स्माइल करके बात कर रहा है, ठीक है, मतलब वियर्ड स्माइल दिखा रहा है तुम्हें, या कहीं पे खुजला रहा है, ठीक है, मतलब बॉडी पे कहीं पे खुजला रहा है, नहाता नहीं है वो बा, बात अलग है, लेकिन कोई ऐसी ऐसी चीज़ें कर रहा है जो पहले नहीं करता है, हाथों को ज़्यादा हिला रहा है, ठीक है, थूक को घूट रहा है, ऐसे करता है ना जब हमें डर लगता है या हमें लगता है कि हमारी चोरी पकड़ी ना जाए, ठीक है, तो ऐसी ऐसी चीज़ें कि वो नर्वस हो रहा है वो तुम्हें उसके बातों में दिख जाएगी। तुम्हें ऐसी छोटी छोटी चीज़ों पे नोटिस करना है, और अगर ऐसा कुछ होता है तो समझ जाना भैया ये पर्सन तो कुछ ना कुछ झूठ बोल रहा है। कभी भी तुम्हें किसी का झूठ पकड़ना है तो सबसे पहले अपने दिमाग को ना खुला रखना है, मतलब अपने दिमाग को ऐसी छोटी छोटी डिटेल्स में इन चीज़ों में ऑब्जर्व करना है। जितना ज़्यादा ऑब्जर्व करोगे उतना ज़्यादा तुम्हें खुद ही पता चलेगा कि हाँ यार ये बंदा जो है झूठ बोल रहा है। नंबर फोर, जो झूठ बोल रहा होता है या तो तुम्हें किसी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा बताएगा
But you know, because of some circumstances, they couldn't really arrange cash.
I hope you uh, समझ रहे हैं ना आप?
लेकिन सुन के अच्छा लगा।
तो यहाँ पे दो तरह के झूठे होते हैं, एक वो जो बहुत सारे डिटेल्स बताते हैं, वो तुम्हें सब कुछ बताएंगे और तुम उनसे वो चीज़ पूछी भी नहीं होगी, बट वो तुम्हें बहुत ज़्यादा डिटेल्स बताएंगे। वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि अपने ना झूठ को कवर करते हैं और चीज़ों से, ताकि उनका जो झूठ है वो सच लगे, तुमको ऐसा लगे कि हाँ यार ये इतनी सारी डिटेल बता रहा है, it means ये सच बोल रहा है। बट वहाँ पर तुम एकदम से एकदम से चौंक जाना और सोचना अपने दिमाग से कि यार नहीं, ये पर्सन मुझे इतना ज़्यादा क्यों बता रहा है, इससे तो मैंने इतना सा पूछा था, इतना क्यों बता रहा है, इतना क्यों बता रहा है, इतना भी बता देता कई बार तो, ठीक है। या वो तुम्हें बहुत कम बताएगा।
याद याद तो है तुमको जहां गाड़े थे?
वहीं गाड़े थे।
हैं?
जो दूसरा पर्सन होता है वो झूठ बनाने में माहिर नहीं होता है, इसलिए वो लिमिटेड बोलने की कोशिश करता है, कम बोलने की कोशिश करता है कि बस इतने में बता के मैं निपटा लूँ और निकल लूँ, वो ऐसा करता है। और अगर तुम्हें लग रहा है कि मैंने इससे कुछ पूछा है और उसके बारे में ढंग से नहीं बता रहा है, ये तो बस इतना सा बता रहा है, वहाँ पे क्वेश्चन करने की ज़रूरत है, भाई ये झूठ बोल रहा है। नंबर फाइव, कोई भी पर्सन अगर झूठ बोलता है, अगर वो लंबा झूठ है, कोई एक वर्ड का झूठ नहीं है, अगर वो लंबा झूठ है, कोई स्टोरी बता रहा है तुम्हें झूठी वो, तो शुरू से लेके एंड तक अच्छे से सुनो उसको, उसको पहले बोलने दो, ठीक है। उसके बाद जब वो स्टार्टिंग से लेके एंड तक खत्म कर देगा तब उससे पूछो एंड से लेके स्टार्टिंग की कि दोबारा से बता। जब वो दोबारा से बताने में असफल रहेगा, क्योंकि यार झूठ बोलते हैं तो झूठ बनाना पड़ता है और वो सारा चीज़ एग्जैक्टली याद नहीं रहती है, तो अगर वो तुम्हें फिर वहाँ पे पता चल जाएगा कि नहीं यार ये झूठ बोल रहा है, जहाँ पे उसने डिटेल मिस करी, स्टार्टिंग से लेके एंड तक पूछा, फिर एंड से लेके जब स्टार्टिंग से दोबारा पूछा, उसके बाद उसने वहाँ पे बीच में डिटेल मिस करी, तो उसको पता क्या करना, उसको पास आना, ठीक है, उसके कान के नीचे एक बजाना और कहना।
अब तो सच बोल दे के।
Number six, trust your instinct. अपनी जो अंदरूनी आत्मा है, अपना हार्ट, अपना माइंड जो है, उस चीज़ पे बिलीव करो, उस चीज़ की सुनो। क्योंकि जब पर्सन झूठ बोल रहा होता है ना, बाकी पॉइंट्स जो हैं वो तो फिर भी तुम्हारे मतलब एग्जैक्टली सच बताएंगे नहीं बताएंगे, इसका कुछ नहीं कह सकते हैं। लेकिन तुम्हारी एक अंदर की, अगर तुम उस पर्सन को जानते हो और तुम्हारी अंदर की जो आत्मा है, आत्मा बोल रहा हूँ, अंदर का दिल है, दिमाग है, गट है, तुम्हारा जो गट फीलिंग है, वो तुम्हें आ रही है, वो, वो कह रही है कि नहीं यार ये ना झूठ बोल रहा है, मुझे कहीं ना कहीं पे डाउट है, झूठ बोल रहा है। एक तो होता है डाउट ही है, पर्सन को डाउट ही होता है सब पे, वो चीज़ नहीं, तुम्हें एग्जैक्टली लग रहा है कि नहीं आज कुछ गड़बड़ है, वो अगर से अंदर से ही आवाज़ आती है, ठीक है, तो वो आवाज़ तुम्हारे अगर अंदर से आ रही है, it mean समझ जाओ भाई कि गड़बड़ है। मेरी जो अंदरूनी इंस्टिंक्ट है वो मुझे काफ़ी सच बताती है, काफ़ी कुछ बताती है। इसी वजह से आज मैं सिंगल हूँ और मेरी जितनी भी गर्लफ्रेंड है वो मुझे छोड़ के भाग गई। नंबर सेवन्थ नंबर आखिरी पॉइंट है कि खुद भी झूठ बोलने लग जाओ। ये पॉइंट देखो मैं इंक्लूड नहीं कर रहा था बट करना पड़ा मुझे, क्योंकि जब हम लोग झूठ बोलते हैं ना, अकॉर्डिंग टू psychology हम लोग झूठ बोलते हैं तो सामने वाले का झूठ हम लोग ईजिली पकड़ लेते हैं, ऐसा मैंने कहता है, psychology कहती है। और देखो झूठ हर कोई बोलता है, ठीक है, तो अगर तुम जितना एक्सपर्ट बनोगे झूठ बोलने, ये मैं गलत बता रहा हूँ अपनी वीडियोस में, मुझे बताना नहीं चाहिए, ठीक है, लेकिन झूठ हर कोई बोलता है, ठीक है। मैं भी झूठ बोलता हूँ, ट्वेंटी परसेंट टेन परसेंट लगा लो झूठ बोलता हूँ। अब ये मैं सच बोल रहा हूँ कि मैं ये ट्वेंटी परसेंट टेन परसेंट झूठ बोलता हूँ। अब मैं कुछ कह नहीं सकता इसके बारे में, बट ये भी पॉइंट मुझे इंक्लूड करना था कि अगर तुम अच्छे से झूठ बोलते हो, तुम सामने वाले को पकड़ लोगे कि भाई ये अच्छे झूठ बोल रहा है, इस टाइम पे मैं ऐसे करता हूँ झूठ बोलते वक्त, मतलब ये भी ऐसे ही कर रहा है, ठीक है, पकड़ सकते हो। अब मेरे को इसमें कुछ सुनना नहीं है, कुछ बोलना मत मेरे को। और इस चीज़ को नोट कर लो, ये जितने भी पॉइंट्स बताए हैं ये पॉइंट जो है एग्जैक्टली काम नहीं कर रहेंगे हंड्रेड परसेंट। मैं ये मैं कोई भी गारंटी नहीं दे सकता कि ऐसी सिचुएशन आएगी तो वो झूठ ही होगा। मतलब ऐसा मत करना तुम लोग कि वरदान ने बोला था, वरदान की वीडियोस देखी थी, उसने बोला था कि भाई इस टाइम पे ऐसे करेगा तो मतलब झूठ बोलेगा या झूठ बोलेगी, इसको तो मारता हूँ मैं, ठीक है, या निकल निकल यहाँ से, ठीक है, ये चीज़ मत करना और अपना दिमाग थोड़ा सा यूज़ करना। फिलहाल के लिए वीडियो तो ख़त्म हो गई है, सारे पॉइंट्स क्लियरली बता दिए हैं, ये थोड़ा नॉलेज बढ़ाने की है। अभी तक वीडियो देख रहे हो इट मीन्स तुम्हें पर्सनैलिटी इंप्रूवमेंट, सेल्फ डेवलपमेंट में तुम्हें है इंटरेस्ट, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऐसी वीडियोस और मिलती रहेंगी जिससे तुम्हारी होगी पर्सनैलिटी इंप्रूव और सेल्फ डेवलप होते रहोगे तुम। और आ, मैं ऐसी छोटी छोटी वीडियोज़ जो है, शॉर्ट वीडियोज़ भी बनाता हूँ और स्टोरीज़ पे रेगुलर सिखाता रहता हूँ या बताता रहता हूँ या सीखता भी रहता हूँ। यहाँ पे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, स्टोरीज यहाँ पे आ जाएंगी। और फिलहाल के लिए अभी तो हो गया सारा कुछ, और इसके बाद ये दो वीडियोस आएंगी, ये चेक कर लो जाके। और मैं चलता हूँ, अगली वीडियो मिलूंगा। नमस्ते गाइस, नमस्ते नमस्ते।